Hello everyone, welcome to our channel, this is Srishti Agarwal. तो आज से मैं आप सभी कक्षा नौ क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट्स के लिए स्टार्ट कर रही हूँ यहाँ पर सब्जेक्ट हिंदी, जिसमें हम बारी बारी से चैप्टर्स देखेंगे, चैप्टर का सारांश समझेंगे, साथ ही क्वेश्चन आंसर समझेंगे और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर होंगे वो भी मैं आपको इस चैप्टर से रिलेट बताऊंगी। तो आपको क्या करना है, कमिटमेंट करना है मेरे साथ में कि आपको आज से जितने भी मैं चैप्टर पढ़ाऊंगी आपको पूरे वीडियोस केयरफुली देखने हैं, ध्यानपूर्वक देखने हैं, समझने हैं और उसी दिन लर्न कर लेना है सभी क्वेश्चन आंसर्स को, ताकि आपके आगामी एग्जाम में आप एटलीस्ट हिंदी सब्जेक्ट में full out of full number लेकर आएंगे। एंड मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा एंड मेरे वीडियो के थ्रू आपने कितनी हेल्प पाई अपने एग्जाम में क्वेश्चन आंसर करने। तो स्टार्ट करेंगे यहाँ पर चैप्टर फर्स्ट, दो बैलों की कथा। तो सबसे पहले हम देखेंगे इस चैप्टर की समरी, जो कि छोटी सी समरी मैं यहाँ पर बता रही हूँ, लेखक के लिए भी बता रही हूँ और लेखक से संबंधित और इस कथा से संबंधित भी। तो यहाँ पर दो बैलों की कथा है जिसमें लेखक का नाम है मुंशी प्रेमचंद। ये मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखित लेख, कथा है एक, जिनका जन्म 1880 में बनारस के पास लमही गांव में हुआ था। उनका मूल नाम धनपत राम था। प्रेमचंद का बचपन अभावों में बीता और अभावों के बीच ही उन्होंने बीए तक की शिक्षा प्राप्त की। अभाव यानी कमी में बीता, यानी उनके पास में सारी व्यवस्थाएं नहीं थी, सारा कुछ नहीं था। आज के बच्चों को तो उनके पेरेंट्स सब कुछ उपलब्ध कराते हुए भी वो बच्चे नहीं पढ़ते हैं, बट पहले के स्टूडेंट्स जो होते थे, पहले के जो विद्यार्थी हुए हैं, उनको कुछ सुविधाएं ना मिल पाने के कारण वो या तो कहीं पिछड़ गए हैं या फिर कुछ विद्यार्थी ऐसे बने हैं जो कुछ एक लाइट या फिर एक लालटेन के उजाले में भी वो पढ़ कर के निकले हैं और वो इस तरह के कवि या लेखक बन जाते हैं। जैसे महान हुए हैं, जैसे मुंशी प्रेमचंद, उनका एक एग्जाम्पल है, ठीक है। तो शिक्षा विभाग में उन्होंने नौकरी की, परंतु असहयोग आंदोलन में भाग लेने हेतु सरकारी नौकरी से त्यागपत्र दे दिया। ये स्वतंत्र लेखन में प्रवृत्त हुए। उन्होंने 300 से अधिक कहानियां तथा 11 प्रसिद्ध उपन्यासों की रचना की। इसके साथ ही कुछ पत्रिकाओं का संपादन भी किया और 1936 में उनका देहांत हो गया। तो ये उनकी छोटी सी परिचय था मुंशी प्रेमचंद का। अब पार्ट सर इस तरह से कि दो बैलों की कथा प्रेमचंद की प्रसिद्ध कहानी है। छुरी कांची के दो बैलों के नाम थे हीरा और मोती। क्या थे नाम दो बैलों के? हीरा और मोती। दोनों बैल सीधे साधे भारतीय लोगों के प्रतीक थे। वे ताकतवर और कमाऊ होते हुए भी अत्याचार सहते थे। कहानीकार ने इनके माध्यम से भारतीय लोगों की परतंत्रता में होती दुर्दशा का संकेत किया है कि कैसे सीधे साधे जो भारतीय लोग हैं वो लड़ते हुए भी आ, काम करते हुए भी एक अत्याचार सहन कर रहे हैं। जैसे किसानों के ऊपर अत्याचार हो रहा था, बहुत सारे लोगों के ऊपर अत्याचार हो रहा था, तो वो उस दुर्दशा को इसके थ्रू दिखाना चाह रहे हैं। पर उन दोनों बैलों में घनिष्ठ मित्रता थी, पर उन दोनों में घनिष्ठ मित्रता थी, उन दोनों में कहीं भी एक दूसरे के साथ में विरोधाभास नहीं था या एक दूसरे के प्रति चिढ़ नहीं थी। क्योंकि आजकल लोगों में एक दूसरे के प्रति चिढ़ होने के कारण ना वो खुद तो तरक्की नहीं करते हैं, पर बगल वाले को भी नहीं करने देते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें उनमें नहीं थी। झूरी उनकी पूरी देखभाल करता था। एक बार झूरी ने उन्हें अपने ससुराल भेज दिया, तब हीरा मोती ने समझा कि उन्हें बेच दिया है। हीरा मोती ने क्या समझा कि बेच दिया है उन्हें, इस कारण मौका पाकर भी दोनों बैल वहां से भागकर आ गए। उन्हें फिर झूरी के ससुराल भेजा गया। इस बार भी वे वहां से भागकर आ गए। मार्ग में खेत में चरते हुए पकड़े जाने पर उन्हें काजी हाउस में लाया गया। वहां से उनकी नीलामी की गई और एक कसाई ने उन्हें खरीद लिया। कसाई के साथ चलते चलते दोनों बैलों को उससे डर लगने लगा, क्योंकि कसाई तो क्या करेगा, उन्हें काट देगा, ठीक है। इसलिए वे दोनों भागकर झूरी के घर आ गए। फिर से वो झूरी के घर आ गए, अपने प्यार करने वाले मालिक और अपने थान को पाकर वे खुश हुए। झूरी ने उनके पास चारा डाला तो उसकी पत्नी ने उनके माथे चूम लिए। इस तरह दोनों बैल प्रसन्नता से रहने लगे। तो ये थी इनकी कहानी जो कि सारांश में समझाया है मैंने। अब देखेंगे क्वेश्चन आंसर, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके आगामी एग्जाम्स के लिए, आप सभी के लिए। तो स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन से कि कौजी हाउस में कैद पशुओं की हाजिरी क्यों ले जाती होगी? तो कौजी हाउस में दूसरे के खेतों में घुसकर फसल को हानि पहुंचाने वाले पशुओं को बंद करा दिया जाता था। बंद पशुओं का रिकॉर्ड एक रजिस्टर में दर्ज किया जाता था। यदि किसी पशु का मालिक उसको लेने आता था तो उस रिकॉर्ड के आधार पर पशु का मालिक उसको लेने आता था। उस रिकॉर्ड के आधार पर पशु का जुर्माना लेकर छोड़ दिया जाता था, परंतु जिन पशुओं के मालिक नहीं आते थे उनकी नीलामी कर दी जाती थी। अतः कौजी हाउस में पशुओं की सही जानकारी रखने के लिए उनकी हाजिरी ली जाती होगी। प्रश्न दो है, छोटी बच्ची को बैलों के प्रति प्रेम क्यों उमड़ आया? सेकंड क्वेश्चन है, छोटी बच्ची को बैलों के प्रति प्रेम क्यों उमड़ आया? तो आंसर हो जाएगा, छोटी बच्ची की माँ मर चुकी थी, उनकी सौतेली माँ उसे मारती थी और उसके साथ अच्छा व्यवहार नहीं करती थी। वह माँ के बिछुड़ने का दर्द जानती थी, इसलिए हीरा मोती की व्यथा देखकर उनके मन में उनके प्रति प्रेम उमड़ आया, क्योंकि उसे लगा कि वे भी उसकी तरह अभागे हैं। प्रश्न संख्या तीन है, कहानी में बैलों के माध्यम से कौन कौन से नीति विषयक मूल्य उभर कर आए हैं? प्रस्तुत कहानी में बैलों के माध्यम से निम्नलिखित नीति विषयक मूल्य उभर कर आए हैं, जैसे सरल, सीधा और अत्यधिक सहनशील वाला भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि अत्यधिक सीधे इंसान को गधा कहा जाता है। इसलिए मनुष्य को अपने अधिकारों के प्रति संघर्ष कर रहना चाहिए, जो कि आजकल नहीं रहते हैं। सच बात तो ये है कि आजकल लोग संघर्षरत नहीं बनना चाहते हैं, न ही वो किसी से उलझना चाहते हैं, न ही गलत का विरोध करना चाहते हैं।
तो क्या होता है, जो बेईमान लोग होते हैं वो आगे बढ़ते जा रहे हैं और तरक्की करते जा रहे हैं। मनुष्य को हमेशा स्वामी भक्ति, सहयोग, परोपकार, मित्रता, नारियों के प्रति सहयोग की भावना रखनी चाहिए। आज़ादी पाने के लिए मनुष्य को बड़े से बड़ा कष्ट उठाने के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए। मनुष्य को नारी जाति का सम्मान करने वाला, धर्म की मर्यादा मानने वाला, सच्ची आत्मीयता रखने वाला होना चाहिए। तो ये सभी नीति विषयक मूल्य हैं जो कि उभर कर आए हैं इस कहानी के माध्यम से। अगला क्वेश्चन फोर्थ है, प्रस्तुत कहानी में प्रेमचंद ने गधे की किन स्वभावगत विशेषताओं के आधार पर उनके प्रति रूढ़ अर्थ मूर्ख का प्रयोग न कर किसी नए अर्थ की ओर संकेत किया है। तो आंसर हो जाएगा कि प्रस्तुत कहानी में प्रेमचंद ने गधे के लिए रूढ़ अर्थ मूर्ख का प्रयोग न करके उसे संतोषी, सहनशील, सुख दुख में समान रहने वाला, क्रोध रहित एवं स्थिर व्यवहार वाला बताया है। इस आधार पर उसकी तुलना ऋषि मुनियों से स्वभाव से है। इस प्रकार कथाकार ने गधे की सहिष्णु, सद्गुणु, सद्गुणी, संतोषी स्वभाव वाले अर्थ की ओर संकेत किया है। तो गधे को गधा क्यों कहा जाता है ये भी मुझे नहीं पता है, क्योंकि गधा सबसे सीधा प्राणी होता है, उसका नाम गधा है तो ये उसकी कोई गलती नहीं है और उसका नाम इस तरह की बन गया है कि कोई गधा अगर कह रहा है किसी व्यक्ति को तो यानी कि वो मूर्ख है, तो ये ही उसका एक कहावत बन गई है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। गधा भी मूर्ख नहीं होता है, गधे से बस ढोया जाता है, सामान ढोया जाता है, उसको बिना कुछ कहे ही उसे सब कुछ करा दिया जाता है, जबकि वो कुछ नहीं कहता है, तो इसलिए उसको गधा कहा गया है, क्योंकि वो सब कुछ सहन करता आ रहा है, इसलिए वो गधा कहा जा रहा है। समझ रहे हैं आप इसका अर्थ, गधा क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि वो सब कुछ सहन करते हुआ रहा है। और अगर वो सहन नहीं करेगा, अगर गलत चीज़ों को सहन नहीं करेगा, अपनी आवाज़ उठा देगा, तो उस दिन वो गधा नहीं होगा। ठीक है, तो इस कहानी के थ्रू ये संकेत किया गया है कि गधे की किन किन विशेषताओं को बताया गया है, वो यहाँ पर हमने पढ़ा है। तो प्रश्न संख्या पाँच है अगला, किन घटनाओं से पता चलता है कि हीरा और मोती में गहरी दोस्ती थी? तो दो बैलों की कथा में कुछ घटनाएँ ऐसी होती हैं जिसमें हीरा मोती की गहरी दोस्ती का पता चलता है। जैसे वे एक दूसरे को सूंघ कर व चाट कर अपना प्रेम प्रकट करते थे। दोनों बैलगाड़ी या हल में जोते जाने पर ज़्यादा से ज़्यादा बोझ स्वयं ढोने का प्रयास करते थे। मटर के खेत में दोनों मस्त होकर सींग मिलाकर एक दूसरे को ढेलने लगे। तब हीरा को क्रोधित देखकर मोती ने उसके साथ कठोर व्यवहार किया और दोस्ती को दुश्मनी में नहीं बदलने दिया। गया द्वारा हीरा की निर्दयतापूर्वक पटा पिटाई करने पर मोती का क्रोध उठ भड़क उठा और वह हल, जुआ आदि लेकर भाग निकला और उनको तोड़ तोड़ कर बराबर कर दिया। दोनों मित्रों ने सहयोगी रणनीति से सांड का मुकाबला कर उसे परास्त किया। मटर के खेत में मोती के पकड़े जाने पर हीरा भी उसके पास आ गया। रन वालों ने उसे भी पकड़ लिया। कौजी हाउस में दीवार गिराने पर जब हीरा की रस्सी नहीं टूटी तो मोती भी अकेले बाहर नहीं गया। इस तरह के आचरण से दोनों में गहरी दोस्ती दिखाई दी कि किस तरह से उन्होंने एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ा।
प्रश्न संख्या छः है, लेकिन औरत जात पर सींग चलाना मना है, ये भूल जाते हो। हीरा के इस कथन के माध्यम से स्त्री के प्रति प्रेमचंद के दृष्टिकोण को स्पष्ट कीजिए। तो हीरा के इस कथन के माध्यम से प्रेमचंद का स्त्री जाति के प्रति सम्मान का भाव व्यक्त हुआ है। भारतीय संस्कृति में यत्र नारीस्तु पूजन्ते रमन्ते तत्र देवता, जहाँ पर नारी का सम्मान होता है वहाँ पर देवता निवास करते हैं। इस कथन से नारी को सम्मानित एवं पूज्य माना गया है। ये आज का नहीं है, ये बहुत वर्ष सदा सदा युगों से चली आ रही है परंपरा कि जहाँ पर नारी की पूजा होती है, ना जहाँ पर नारी का सम्मान किया जाता है, उस घर में तरक्की होती है या उस घर में देवताओं का निवास होता है। तो ये कथा जो है हमारे पूर्वजों से, हमारे पुरखों से चली आ रही है। हमारे समाज में कुछ लोग स्त्री को केवल भोग्य या साधारण जीव मानते हैं, उसका शोषण उत्पीड़न करते हैं, मारते पीटते भी है, परंतु प्रेमचंद का ऐसा दृष्टिकोण नहीं रहा है। उन्होंने स्त्री को समता और सम्मान का पात्र बताया है। सेवेंथ क्वेश्चन है, किसान जीवन वाले समाज में पशु और मनुष्य के आपसी संबंधों को कहानी में किस तरह व्यक्त किया गया है? तो आंसर हो जाएगा कि कहानी में किसान जीवन वाले समाज में मनुष्य और पशु का घनिष्ठ संबंध बताया गया। वे एक दूसरे के सहायक और पूरक रहे हैं। किसान पशु को घर का सदस्य मानकर उनसे प्रेम करता है और पशु भी अपने स्वामी के लिए जी जान देने को तैयार रहते हैं। झूरी हीरा मोती को घर के सदस्यों की तरह स्नेह करता था, इसलिए हीरा मोती दो बार उसकी ससुराल से भागकर अपने धान पर खड़े हुए थे। उन्हें देखकर वह ही आ, नहीं उसकी पत्नी भी आनंद से भर उठी थी। इसको पता चल इससे पता चलता है कि किसान अपने पशु से मानवीय व्यवहार करते हैं। एट्थ क्वेश्चन है, इतना तो हो ही गया है कि नौ दस प्राणियों की जान बच गई, वे सब तो आशीर्वाद देंगे। मोती के इस कथन के आलोक में उसकी विशेषताएँ बताइए। इस कथन से ज्ञात होता है कि मोती स्वभाव से उग्र किंतु दयालु बैल है। वह अत्याचार का विरोधी, पीड़ितों के प्रति सहानुभूति रखने वाला और आज़ादी का समर्थक है। इसलिए वे कौजी हाउस की दीवारें तोड़कर बंद पड़े पशुओं को आज़ाद कर देना चाहता है। उसे इस पर बात पर संतोष होता है कि अब चाहे कुछ भी हो, इतना तो हो ही गया कि मेरे प्रयासों से नौ दस प्राणियों की जान बच गई। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन्थ है, आज से स्पष्ट करें, अवश्य ही उनमें कोई ऐसी गुप्त शक्ति थी जिससे जीवों में श्रेष्ठता का दावा करने वाला मनुष्य वंचित हो। आशय है, सामान्य पशु होते हुए भी हीरा और मोती एक दूसरे के मनोभाव को समझ लेते थे, मुख भाषा में विचार विनिमय करते थे। इससे कथाकार का मानना है कि उन दोनों बैलों के पास अवश्य ही कोई गुप्त शक्ति थी जिसके माध्यम से मुख भाषा में वे एक दूसरे की मन की भावना को समझ लेते थे। मनुष्य सभी जीवों में श्रेष्ठ है, परंतु उसके पास ऐसी गुप्त शक्ति का अभाव है जो बिना बोले ही दूसरे की भावनाओं को स्पष्टता से समझ सके।
अगला है, ए, उस एक रोटी से उनकी भूख तो क्या शांत होगी, पर दोनों के हृदय को मानो भोजन मिल गया। आशय हो जाएगा कि गया के घर में हीरा मोती के साथ अत्याचार होता था। गया उन्हें मारता था और खाने के लिए सूखा भूसा देता था। दोनों बैल इसे अपना अपमान समझते थे। संध्या के समय उसी घर की एक छोटी बच्ची ने दो रोटी लाकर उन दोनों को खिलाई। एक एक रोटी से उनकी भूख क्या शांत होगी, परंतु छोटी बच्ची के प्रेमपूर्ण व्यवहार को देखकर उन दोनों ने एक शक्ति का संचार हो गया और मानो उन्हें अच्छा भोजन मिल गया। उनके हृदय में वह भाव जग उठा कि यहाँ पर भी किसी सज्जन का वास है। तो वो एक एक रोटी में भी खुश थे क्योंकि उनको उस लड़की का प्यार दिखाई दिया, उस छोटी बच्ची का प्यार दिखाई दिया, जिसके कारण वो अपनी भूख को भूल बैठे और उस एक एक रोटी को ही बहुत अच्छा मानने लगे और उसके प्रति स्नेह भाव भी उमड़ा कि यहाँ पर चलो कोई ना हो, पर एक सज्जन तो है जो कि हमारा ध्यान रख रहा है। अगला क्वेश्चन दस टेंथ है, गया ने हीरा मोती को दोनों बार सूखा भूसवा खाने के लिए क्यों दिया होगा? क्योंकि तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वह हीरा मोती के व्यवहार से दुखी था। तो यह ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला है रचना और अभिव्यक्ति से रिलेटेड क्वेश्चन, जिसमें क्वेश्चन इलेवन है। हीरा और मोती ने शोषण के खिलाफ आवाज़ उठाई, लेकिन उसके लिए प्रताड़ना भी सही। हीरा मोती की इस प्रक्रिया पर तर्क सहित अपने विचार प्रकट करें। प्रस्तुत कहानी में हीरा मोती स्वतंत्रता आंदोलन के क्रांतिकारियों के प्रतीक के रूप में रखा गया है। इन दोनों की गया, दोनों ने गया के घर जाने पर मातृभूमि के प्रति अपनी प्रेम दर्शाने और अत्याचार शोषण का विरोध करने में अपनी क्षमता का परिचय दिया। इस संघर्ष में उन्हें वहां प्रताड़ना मिली, मार भी खानी पड़ी, भूखा भी रखा गया, फिर भी वह अपने ढंग से उसका विरोध भी करते रहे। इस तरह गुलामी के बदले आज़ादी की लालसा में उन्होंने संघर्षरत रहने की अपनी बलवती भावना का परिचय दिया। क्वेश्चन ट्वेल्व है कि आपको लगता है कि यह कहानी आज़ादी की लड़ाई की ओर संकेत करती है? तो आंसर हो जाएगा अप्रत्यक्ष रूप से ये कहानी अंग्रेजों की दासता से मुक्ति की कहानी है। इसमें हीरा मोती क्रांतिकारियों के प्रतीक हैं। जिस समय यह कहानी लिखी गई उस समय भारत में स्वतंत्रता आंदोलन चल रहा था। अपनी बात को खुलकर न कह सकने के कारण प्रेमचंद ने दो बैलों के माध्यम से आज़ादी की लड़ाई की ओर संकेत किया। हीरा मोती को लेकर कहानी में जो घटनाक्रम और विचार व्यक्ति दिखाई गई है वह सब आज़ादी की लड़ाई से मेल खाती है। जहाँ झूरी का घर स्वराज्य का और गया का घर पराधीनता का प्रतीक है, वहीं हीरा, हीरा अहिंसा का और मोती क्रांति का प्रतीक है। अंत में इन दोनों की विजय होती है, अर्थात अहिंसा और क्रांति की विजय होती है, ये बताया गया है। तो इस तरह से इस ये जो कहानी है संपूर्ण रूप से आज़ादी की लड़ाई की और संकेत करती है। प्रश्न संख्या तेरह है, जब भाषा अध्ययन में आ, बस इतना ही काफ़ी है, फिर मैं भी जोर लगाता हूँ ही भी वाक्य में किसी बात किसी बात पर जोर देने का काम कर रहे हैं।
ऐसे शब्दों को निपात कहते हैं। बस इतना ही काफ़ी है, फिर भी, फिर मैं भी ज़ोर लगाता हूँ। तो कहानी में ऐसे पाँच वाक्य छाटिए जिनमें निपात का प्रयोग हुआ है। तो यहाँ पर हो जाएगा, ज़ोर तो मारता ही जाऊँगा, ना भिड़ने पर भी जान बचती नहीं नज़र आती, एक ने भी उसमें मुँह न डाला, आएगा तो दूर ही से खबर लूँगा, सांड को भी संगठित शत्रु से लड़ने का तजुर्बा न था। तो यहाँ पर भी, तो, ये सभी क्या है, एक नाप निपात शब्द है जिनका यूज हुआ है यहाँ पर। प्रश्न संख्या चौदह है, फोर्टीन है, रचना के आधार पर वाक्य भेद बताइए, उपवाक्य छाट कर उसकी भेद भी लिखिए। तो आपको उपवाक्य भी बताना है और उसके भेद भी बताने हैं, उपवाक्य के भी। तो देखिए, दीवार का गिरना था कि अधमरे से पड़े हुए सभी जानवर चेत उठे, चेत उठे। तो यह मिश्र वाक्य है। दीवार का गिरना था एक प्रधान या मुख्य मुख्य उपवाक्य है। अधमरे से पड़े हुए सभी जानवर चेत उठे या ये है आश्रित क्रिया विशेषण उपवाक्य। अगला है, सहसा एक दड़ियल आदमी जिसकी आँखें लाल थी और मुद्रा अत्यंत कठोर आया। यह मिश्र वाक्य है क्योंकि इसमें सहसा एक दड़ियल आदमी आया तो ये प्रधान उपवाक्य है जिसकी आँखें लाल थी, आश्रित विशेषण वाक्य उपवाक्य है और मुद्रा अत्यंत कठोर आश्रित विशेषण उपवाक्य है। हीरा ने कहा गया के घर से नाहक भागे। तो यहाँ पर ये मिश्र वाक्य, हीरा ने कहा एक प्रधान उपवाक्य हो गया, गया के घर से नाहक भागे अर्थात ये हो गया आश्रित संज्ञा उपवाक्य। मैं बेचूँगा तो बिकेंगे, ये क्या है, मिश्र वाक्य, तो बिकेंगे प्रधान उपवाक्य है, मैं बेचूँगा आश्रित क्रिया विशेषण उपवाक्य है। अगर मुझे पकड़ना तो मैं बेमारे न छोड़ता, अगर मुझे पकड़ता तो मैं बेमारे न छोड़ता, ये मिश्र वाक्य, मैं बेमारे न छोड़ता प्रधान उपवाक्य हो गया। अगर वह मुझे पकड़ता, ये हो गया आश्रित क्रिया विशेषण उपवाक्य। तो यहाँ पर वाक्यों के बारे में आपने देखा जिसमें ज़्यादातर मिश्र वाक्य हैं, जिसमें उपवाक्य का अर्थ भी आप समझ गए होंगे कि प्रधान उपवाक्य क्या है, और इसके साथ ही आश्रित क्रिया विशेषण वाक्य उपवाक्य क्या हैं, या आश्रित संज्ञा उपवाक्य क्या हैं, या विशेषण उपवाक्य क्या है, ये भी आप समझ गए होंगे, जो कि विशेषता बताते हैं संज्ञा सर्वनाम की, जैसे अत्यंत कठोर, तो मुद्रा अत्यंत कठोर ये विशेषता बता रही है, ठीक है। आँखें लाल थी, ये लाल इसकी विशेषता है आँखों की, ठीक है। प्रधान उपवाक्य जो कि एक उस सेंटेंस को स्टार्ट कर रहा है, यानी वो प्रधान है, मुख्य वाक्य है, ठीक है।
तो इस तरह से यहाँ पर डिवाइड करना था आपको सेंटेंस को। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टीन है, कहानी में जगह जगह मुहावरों का प्रयोग हुआ है। कोई पांच मुहावरे छाटिए और उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो आपको कोई भी पांच मुहावरे छांटने हैं, उनका वाक्य में प्रयोग करना है। कहानी में प्रयुक्त मुहावरे हैं जैसे ईंट का जवाब पत्थर से देना, सिंहनी का रूप धारण करना, सींग मारना, गम खाना, जी तोड़ काम करना, सिर झुकाना, धोल धप्पा होना, कोर कसर उठा न रखना, पसीना आना, दिल भारी होना, आँख न उठाना, पलट जाना, यल जाना, जान से हाथ धोना, नाकों में नथ डालना, जान जोखिम में डालना, मन फीका होना, अकड़ निकल जाना, खलबली मचना, मन फीका करना, माथा चूमना, काम आना आदि। तो ये सभी हैं यहाँ पर इस कहानी में दिए गए मुहावरे। अब इनमें से कोई भी पांच वाक्यों के आपको वाक्य में प्रयोग करने हैं, जैसे शत्रु तभी शांत होगा जब ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा। मालकिन ने तुरंत पास आकर दोनों के माथे चूम लिए, यानी प्यार किया। कौजी हाउस में बंद होने पर भी दोनों की अकड़ बंद होने पर दोनों की अकड़ निकल गई, यानी दोनों की जो अकड़ थी, जो अहंकार था वो निकल गया कौजी हाउस में बंद होने पर कि वो कुछ भी कर सकते हैं। कौजी हाउस की दीवार गिरने पर सभी जानवरों में खलबली मच गई, यानी अफरा तफरी मच गई कि वो अब बस निकले यहाँ से। अगला फिफ्थ है, यहीं रहे तो जान से हाथ धोना पड़ेगा, यानी जान से हाथ धोना पड़ेगा, यानी जान गंवानी पड़ेगी। तो ये रहा यहाँ पर पांचों वाक्यों के प्रयोग मुहावरों के। तो इस तरह से डन होता है आपका ये चैप्टर फर्स्ट, Do Bailon Ki Katha, जिसके लेखक थे मुंशी प्रेमचंद। और बहुत ही अच्छा चैप्टर था, बहुत ही सुंदर चैप्टर था। उम्मीद है आपको संपूर्ण चैप्टर अच्छे से समझ आया होगा। अगर फिर भी आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट रहता है और भी कोई क्वेश्चन आपको जानना हो, आ, कोई क्वेरी हो, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो इसी तरह और भी वीडियोस, इंपॉर्टेंट वीडियोस और भी चैप्टर्स देखने व सुनने के लिए जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।